Hello everyone welcome back to Sismathana Arabi Indovirus Group डीक लिए ये बोट and stream का previous ये question है क्या दिया होँए एब बोट कावर्स 24 km upstream and 36 km downstream in 6 hours while it covers 36 km upstream and 24 km downstream in 6 and half hours the speed of the current अब मजी का बाद देखो की upstream speed हम लोग पकल लेते बोट का speed पकल लेते x and stream का speed पकल लेते हम y तो upstream speed क्या हो जागा सर? upstream speed, upstream speed हो जाएगा x minus y and downstream speed क्या हो जाएगा? downstream speed, downstream speed हो जाएगा x plus y अब 24 km upstream कवर करता है मतलब 24 बटा x minus y plus 36 km downstream कवर करता है मतलब 36 बटा x plus y equals to क्या है? 6 hours, in 6 hours मतलब यहाँ पे 6 ठीक है? while it covered 36 km upstream मतलब 36 by x minus y plus 24 km downstream मतलब 24 बटा x plus y equals to 6 and half मतलब 13 बटा 2 13 बटा 2 अब सर एक चीज दिमाग दिमाग में सोच लो कि x minus y को हम लोग क्या करता है? u पकड़ लेता है x plus y को हम लोग d पकड़ लेता है तो यहाँ से क्या equation आ जा रहा है? देखो 6 से सब कुछ कड़ जा रहा है सब का कड़ेगा तो 64 24 तो 4y 4u हम लोग 6 से divide करके पूरे replace करते है plus 36 मतलब 6 6 36 तो 6d equals to यहाँ से एक्स प्लस y को 1 बटा u x प्लस y को 1 बटा d मतलब 1 by x minus y को u से convert कर रहा है ठीक है? बाद में याद रगना उसको convert करना पड़ता है तो इसको क्या मिलता है? 1 यहाँ से क्या मिलेगा? 6u plus 24 64 24 4d equals to क्या हो जा रहा है sir? यहाँ से 13 बटा 6 2 12 6 से divide किये अब यहाँ से sir equation को क्या करे कि जल्दी से solve हो जाए sir हम लोग यहाँ इसको कर सकते हैं 2 से गुना 3 से गुना कर देता है 4 3 बार 6 2 बार 2 से गुना करता है the speed of the current एक निकलेगा तो दूसरा भी निकल जागा मजे के बात है 4 3 12 U plus 6 3 18 D equals to 3 यहाँ से आजरा 12 U plus 4 2 8 D equals to 13 बटा 6 काटेंगे तो क्या जाएगा minus U तो हड़ गया तो downstream मिल लिए रहा minus करेंगे तो 8 10 D 10 D 10 D equals to 3 minus 13 बटा 6 अब से 13 बटा 6 6 यहाँ पर भी करते हैं तो 6 करेंगे तो यह कितना हो जाएगा सर 18 हो जाएगा तो उपर हो रहा 5 बटा 6 तो D का वैलू कितना हो जाएगा सर 5 बटा 5 2 10 मतलब 1 बटा 12 6 2 12 तो D क्या था सर 1 by X plus Y तो X plus Y क्या हो जाएगा सर X plus Y हो जाएगा 1 by 2 into 4 मतलब 1 by 8 तो U मतलब upstream speed X minus Y क्या हो जाएगा 1 by U तो that is equals to 8 किसके बाँ आता the speed of the current तो current मतलब minus करेंगे और 2 से divide कर देंगे तो minus करते हैं 12 4 8 by 2 मतलब 2 is the correct answer option number 2 2 km per hour Okay sir Thank you Bye bye Stay tuned for the next class